Good morning friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों लगभग तीन महीने से दोस्तों शिक्षकों की ट्रांसफ़र पॉलिसी बनाने की कवायद चल रही है, लेकिन अभी तक बनी नहीं है दोस्तों। हालांकि शिक्षा मंत्री सुनील कुमार सिंह का कहना है दोस्तों कि 30 सितंबर तक कंप्लीट हो जाएगा और हम लोग इसे मंजूरी दे देंगे। आइए उन्होंने क्या कुछ कहा विस्तार से देखते हैं दोस्तों। देखिए, पचासी दिनों से जारी है शिक्षकों के लिए ट्रांसफ़र पॉलिसी बनाने की कवायद। पॉलिसी है शिक्षक पति पत्नी की एक स्कूल में नहीं होगी पोस्टिंग दोस्तों। जो शिक्षक पति पत्नी हैं तो उनकी एक ही स्कूल में पोस्टिंग नहीं हो पाएगी। पहले ये बातें चल रही थी कि जो भी पति पत्नी है, शिक्षक है, उनका एक ही विद्यालय में पोस्टिंग किया जाएगा, लेकिन अब ऐसी बातें नहीं है दोस्तों। यहाँ पे देखिए, शिक्षक ट्रांसफर पॉलिसी का मैराथन काउंटडाउन पचासी दिनों से जारी है दोस्तों। इस बीच सरकारी स्कूलों के शिक्षकों की तबादला पदस्थापन पॉलिसी तैयारी की गुत्थियां उलझती जा रही हैं दोस्तों। पॉलिसी के संदर्भ में आ रही तैयारियों में बताया जा रहा है कि शिक्षक पति पत्नी को एक ही स्कूल में पोस्टिंग नहीं दी जाएगी दोस्तों। ये देख लीजिए, स्पष्ट लिखा हुआ है कि पति पत्नी को एक ही स्कूल में पोस्टिंग नहीं दी जाएगी। इसमें तमाम तरह की व्यवहारिक दिक्कतें खड़ी हो सकती हैं। उन्हें एक ग्राम पंचायत में नियुक्ति या पदस्थापना दी जा सकती है। हालांकि समिति को अभी अंतिम निर्णय लेना है दोस्तों, जो कि तीस सितंबर से पहले लेने की पूर्ण संभावना है। सूत्रों के अनुसार पॉलिसी तैयारी के लिए जरूरी आंकड़ों का अभाव बड़ी चुनौती साबित हो रहा है। शिक्षा विभाग के पास ऐसी कोई जानकारी नहीं है जिससे यह पता चले कि कौन शिक्षक शिक्षिका पति पत्नी मतलब दंपति है। यह आंकड़ा नियोजन के दौरान नहीं लिया जा सकता है। आंकड़े ले भी लिया गया तो उसकी सत्यता स्थापित करना चुनौती बन जाएगा दोस्तों। यह देखते हुए कि मैरिज सर्टिफिकेट भी बनवाने होंगे। ऐसा भी हो सकता है दोस्तों कि नज़दीक पोस्टिंग करवाने के चक्कर में पति पत्नी ना भी हो तो वो भी इस तरह की बातें कह सकते हैं। और इसी को लेकर के शिक्षा विभाग ये कह रहा है कि इसमें व्यवहारिकता नहीं है और कहीं से भी ये डेटा उनके पास नहीं है। यहाँ पे देखिए, तय नहीं हुई तबादला योग्य गंभीर बीमारियां, जो बातें कही जा रही थी दोस्तों कि जो गंभीर बीमारी से पीड़ित हैं उन लोगों को घर के आसपास में ही पोस्टिंग दी जाएगी, लेकिन ये बीमारियां कौन-कौन होंगी दोस्तों ये भी तय नहीं हो पाया है। विभागीय समिति के पास दूसरी चुनौती तबादले के लिए जरूरी कठिन बीमारी तय करना है दोस्तों। दरअसल विभाग शीर्ष स्तर पर यह बात कह चुका है कि गंभीर बीमारियों से पीड़ित शिक्षकों को उसके उनके मनचाहे या उनके लिए आसान पहुंच वाले स्कूलों में पदस्थापित किया जा सकता है। सामान्य तौर पर बिहार सरकार ने मेडिकल टर्म में उन्नीस तरह की बीमारियों को गंभीर मानकर रख रखा है, जबकि विभागीय समिति की चिंता यह है कि पढ़ाई में दिक्कत वाली बीमारियां जरूरी नहीं कि उन्नीस बीमारियों में आती हों। उदाहरण के लिए चल, चलने फिरने में दिक्कत सरकारी गंभीर बीमारियों की सूची में नहीं आती है। ऐसे में शिक्षा विभाग के लिए चुनौती गंभीर बीमारियों को परिभाषित करना है दोस्तों। तो ये दूसरी बड़ी समस्या है। पहली समस्या पति पत्नी हैं कि नहीं है, ये पता करना है दोस्तों। शिक्षा विभाग के पास नहीं है पति पत्नी शिक्षकों का कोई डेटा और गंभीर बीमारियों को परिभाषित करना बड़ी चुनौती है दोस्तों। इसलिए इतना लंबे दिनों तक गुत्थी अभी तक सुलझी नहीं है दोस्तों। पचासी दिनों से चल रहा है मैराथन बैठक। शिक्षकों की ट्रांसफ़र पोस्टिंग नीति को तीस सितंबर के पहले मिलेगी मंजूरी, ये माननीय शिक्षा मंत्री जी का कहना है दोस्तों। शिक्षा मंत्री सुनील कुमार ने कहा है कि शिक्षकों के ट्रांसफ़र और पोस्टिंग की नीति को तीस सितंबर के पहले हम लोग मंजूरी दे देंगे। इस नीति में दिव्यांग शिक्षक, असाध्य रोगों से पीड़ित शिक्षक, महिला शिक्षक और शिक्षक दंपति से जुड़े आवेदनों को विशेष प्राथमिकता दी जाएगी। जदयू प्रदेश मुख्यालय में आयोजित जन सुनवाई के बाद पत्रकारों से बातचीत में शिक्षा मंत्री ने टीआरई थ्री के रिजल्ट के बारे में कहा कि बीपीएससी ने जो भी परीक्षाएं ली हैं उनके बारे में हम लोगों ने उनसे अनुरोध किया है कि वे जल्द से जल्द उसका रिजल्ट निकाल दें। आरक्षण नीति की वजह से इसमें देरी हुई है। आरक्षण का जो दायरा बढ़ा था वो हाईकोर्ट के आदेश से हट गया है। राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट गई है, इस वजह से पुरानी आरक्षण नीति के अनुसार ही रिजल्ट जारी होगा दोस्तों। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं दोस्तों। जो पॉलिसी जो निर्धारण हो रही है, तीस सितंबर से पहले मंजूरी मिलेगी, शिक्षा मंत्री जी का कहना है। तो उसमें ये सारी तमाम समस्याएं निकल करके सामने आ रही हैं। बहरहाल जब ये पॉलिसी आएगी उसके बाद ही ये क्लियर हो पाएगा कि आखिर किन्हें किन्हें और किस किस बीमारी को और पति पत्नी को जो सरकार की तरफ से वादे किए जा रहे थे उन सबको फुलफिल करने में शिक्षा विभाग सामर्थ्य है या नहीं। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सन से बनने के साथ बने रहें, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। बहुत बहुत।